तो है वो सब guys welcome back to the another video. So मैं आ चुका हूं आपके लिए लेकर एक और बैकपैक का unboxing and review video. So इस बैकपैक में चार्जिंग पोर्ट मिलता है, मतलब आप यूएसबी लगाकर इससे स्मार्टफोन को चार्ज कर सकते हैं। मतलब वो कैसे काम करेगा उसके बारे में आगे बात करेंगे। तो जल्दी से करेंगे इसके अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू और देखेंगे कि यार किस तरह की क्वालिटी के साथ में मिलता है, कहां से मिलता है, किस प्राइस में मिलता है, सभी कुछ आज के इस वीडियो में इस बैकपैक के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। सो यार हमारे चैनल पर बैकपैक्स को लेकर ऑलरेडी दो वीडियो अवेलेबल है। अगर आपने ये दोनों वीडियो नहीं देखे तो यार इस वीडियो को देखने के बाद में ये वीडियोस भी जरूर से चेकआउट करना। इसमें मैंने आपको best value for money backpacks के बारे में बताया जो आपको जरूर से एक बार चेकआउट करने चाहिए। चलिए करते हैं जल्दी से इसके अनबॉक्सिंग, उसके बाद में बात करेंगे बाकी सारी चीजों के बारे में।
तो गाइस जब मैं बैकपैक सर्च कर रहा था फ्लिपकार्ट पर तो मेरी नजर गई इस वाले बैकपैक पर, जिसमें यार ये यूएसबी पोर्ट जैसा कुछ मुझे नजर आया। सो मुझे लगा कि यार इसके बारे में आपको भी जरूर से बताना चाहिए और इसका रिव्यू करना चाहिए, जिसको देखकर आपको भी आइडिया लग पाए कि यार इस तरह के यूएसबी पोर्ट वाले जो बैकपैक है वो किस तरह के आते हैं। तो यहाँ पर ये बैकपैक मुझे रिसीव हो चुका है और कुछ इस तरह की पैकेजिंग पे ये मुझे मिला है। यहाँ पर इसकी वेट की बात करें तो वेट बिल्कुल लाइट वेट है, बहुत ज्यादा हैवी नहीं है। सो यहां से कर लेते हैं इसको जल्दी से ओपन। ये आ चुका है बैकपैक बाहर। Wrogn कंपनी की तरफ से ये बैकपैक आता है और इससे पहले भी हमने Wrogn कंपनी का एक बैकपैक जो है वो ऑलरेडी उसका अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू किया हुआ है। ये वाला बैकपैक है, काफी वैल्यू फॉर मनी बैकपैक है। एक बार इस वीडियो को एंड तक देख लीजिए, उसके बाद में ये वीडियो जरूर से चेकआउट कर लेना। और करते हैं इसको ओपन और निकाल लेते हैं बाहर। सो देख सकते हैं बैकपैक का जो फर्स्ट लुक है वो काफी डिसेंट है। सबसे पहले देख लेते हैं जिसकी वजह से मैंने इस बैकपैक को ऑर्डर किया है, इस यूएसबी पोर्ट की वजह से आप इसमें अंदर पावर बैंक को रखकर बाहर यहां पर फोन को चार्ज कर सकते हैं और यहां पर फोन को रख सकते हैं। तो देखिए ये है वो यूएसबी पोर्ट का कुछ इस तरह का आपको मिलता है। उसके अलावा बात करते हैं कंपार्टमेंट्स की, तो यहां पर जो इस बैकपैक में कंपार्टमेंट मिलते हैं वो आपको ओनली एक ही कंपार्टमेंट मिलता है, लेकिन इसकी साइज काफी बड़ी है। मतलब ये 35 लीटर का बैकपैक है जिसमें आपको लैपटॉप रखने के लिए एक पर्टिकुलर स्पेस मिल जाता है। 35 लीटर के आसपास इसकी कुछ साइज मेंशन की हुई है। उसके अलावा बात करते हैं बैक साइड की, तो देख सकते हैं यहाँ पर आपको स्टे Wrogn का एक टैग देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर पीछे एक नेट जैसा फैब्रिक देखने को मिल जाएगा जो कि काफी इजी रहेगा और इस बैकपैक को काफी लाइट वेट भी बनाया हुआ है। उसके अलावा यहाँ पर नीचे कोई रेन कवर वगैरह ऐसा कुछ भी नहीं मिलता है और यहाँ पर आपको मिलते हैं साइड में एक स्मार्टफोन या फिर आप बॉटल्स वगैरह रख सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आपको मिलता है एक और पॉकेट जिसमें आपको कुछ इस तरह का स्पेस देखने को मिल जाता है, जिससे कि आप इस स्पेस को बहुत ही अच्छी तरीके से यूज कर सकते हैं। और साथ ही एक पॉकेट हमें यहाँ पर आउटसाइड बाहर की तरफ मिलता है जिसमें आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की साइज मिलती है जिसे आप इजीली यूज कर सकते हैं।
तो चलिए आपको बताता हूं कि आप इसे किस तरह से यूज कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, एक चार्जिंग केबल लेनी है और इस चार्जिंग केबल को आपको इस तरह से लगानी है। मतलब यहाँ पर आपको कोई पोर्ट नहीं मिलता है, आपको चार्जिंग केबल के पोर्ट को ही यहाँ पर लगाना होगा। अब आप इसमें चाहे तो
स्मार्टफोन को बैग के अंदर रखकर चार्ज कर सकते हैं या फिर आप पावर बैंक को अंदर रख सकते हैं, स्मार्टफोन को बाहर रख सकते हैं। तो कुछ इस तरह से आपका जो चार्जिंग का पोर्ट है वो यहाँ पर फिट हो जाएगा और आप इसे अपने अकॉर्डिंग यूज कर सकते हैं।
सो स्मार्टफोन में आपको इस तरह से चार्जिंग पिन लगाकर और यहाँ पर आप इसको रख सकते हैं। सो I hope कि आपको बिल्कुल अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा कि यार ये जो यूएसबी पोर्ट वाले जो बैकपैक्स आते हैं।
उसमें हमें एक्चुअल में कोई भी पोर्ट नहीं मिलता है, ये सिर्फ एज अ कवर है जिसके अंदर आप चार्जिंग केबल को लगाकर यूएसबी पोर्ट को इसमें फिट कर सकते हैं।
सो यहाँ पर आपको कंपार्टमेंट तो एक ही मिलता है, कंपार्टमेंट ज्यादा नहीं मिलते हैं, लेकिन काफी डिसेंट सी क्वालिटी और काफी अच्छी क्वालिटी का ये बैकपैक जो है आपको Wrogn कंपनी की तरफ से मिल जाता है। उसके अलावा जिप क्वालिटी की बात करें तो जिप भी देख सकते हैं बहुत ही स्ट्रॉन्ग है और बहुत ही जो है अच्छी क्वालिटी की है। तो ये है बैकपैक। अब बात करते हैं इस बैकपैक की प्राइस के बारे में। सो यार ये बैकपैक मैंने फोर हंड्रेड नाइनटी नाइन रुपीज में ऑर्डर किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑर्डर का स्क्रीनशॉट। अकॉर्डिंग टू मी अगर आपको ज्यादा कंपार्टमेंट नहीं चाहिए, एक बड़ा कंपार्टमेंट और यहाँ पर आपको छोटे जो है कंपार्टमेंट्स मिल जाएंगे। अगर आपको इस तरह की बैकपैक की रिक्वायरमेंट है तो डेफिनेटली आप इसको ले सकते हैं। क्वालिटी वाइज और प्राइस के हिसाब से ये बिल्कुल वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। सो यही सब कुछ था इस वीडियो में। I hope आपको इस वीडियो से कुछ हेल्प मिल पाएगी इस बैकपैक को समझने में और आपको इसको भी इसको भी देखकर आइडिया लग गया होगा कि यार एक्चुअल में इसका काम क्या है और ये किस तरह से आपको बैकपैक्स में देखने को मिलता है। सो यही सब कुछ है इस वीडियो में। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो यार जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इन फ्यूचर भी इसी तरह की interesting, informative and useful videos के लिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। सो मैं मिलता हूं आपसे अगले किसी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thanks a lot for watching.